हेलो फ्रेंद्स मैं रोही नहीं वाव वर्ल से आपका आज फिर से एक बार स्वागत करती हूं आज मैं यूट्यूब का एक न्यू नोटिफिकेशन अक्चली मुझे आया था सो आई थौट तो शेर विद इस की नोटिफिकेशन जो भी है वह बहुत ही जादा इंपक्ट करने वाला है हमारे जो भी जित्ते भी अभी तक की यूट्यूबर्स है इन सब के लिए यह बहुत ही एक अच्छा इंपक्ट होगा बिकाज अच्छा तो नहीं भी बोल काँगी या फिर अच्छा भी बोल सकेंगे अच्छली यूट्यूब ने बोला है अच्छली उन्होंने सब यूट्यूबर्स को एक एक मेल भीजा है कि जब भी हम लोग यूट्यूब पर कब कोई भी विडियो अपलोड करते हैं जब लेफट साइट में हमारा विडियो अपलोड हो रहा होता है ज़ो प्रोसेसिंग के जाने के बाद जब पूरा कंप्लीट हो जाता है after that we have to publish and उसके बाद जो हमें लेक राइट साइड में जब हम लोग गूगल अकाउंट ओपन करते हैं या फिर जी प्लस जैसे गूगल प्लस इसको हम लोग अगर ओपन करते हैं तो यह हमारा यूट्यूब नेटवर्क से कनेक्टेट रहता है जनरली बहुत सारे लोगों का जो इमेल आइडी रहता है वो ट्विटर से भी कनेक्टेट रहता है जब भी हम लोग यूट्यूब पे कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं तो वो आटोमाटिकली ट्विटर और गूगल प्लस से कनेक्ट होता है और फेस्बुक के लिए हमें खुझ से अपलाई करना पड़ता है अगर हम लोग फेस्बुक पर जाता है तो हाँ आपशन दिखता है वहाँ पे Actually 31st January तक ही यह option हमारे पास available है 31st January के बाद जो आपको right side में मैं उसका photo डाल दूँगी अपने वीडियो में तो आप उसको देख सकते हैं कि कैसे वो click होता है तो वो Google Plus and Twitter पे जो automatically tick हो जाता है automatically share हो जाता है तो 31st January के बाद ये वीडियो वहाँ पे automatically share बिलकुल नहीं होने वाला है So YouTube Academy ने हमें बोला है कि you have to share अगर आपको करना है तो you just have to put जहाँ पे आप वीडियो देखते हैं जो watch आपका वीडियो का जो रहता है timeline वहाँ पे नीचे share का एक option YouTube ने दिया है So वो share के option पे आप जब click करोगे और वहाँ पे अगर कोई icon आता है Like WhatsApp हो गया मतलब अलग-अलग icons अदर आते हैं So अगर आपको वहाँ पे share करना है तो वो आपका वीडियो upload होने के बाद आप वहाँ से share कर सकते हैं But वो generally uploading के time पे जो G Plus पे and Twitter पे upload हो जाता है वो 31st January के बाद नहीं होगा मैं एक screenshot भी आपको इसका दे देती हूँ इस वीडियो में जिससे आपको एक पता चल जाएगा Generally YouTube हमेशा ये changes क्यों लाते रहते Because YouTubers को बहुत ही जादा अच्छा platform मिला है जहां से हम बहुत सारे लोगों तक पहुँच पाए तो मेभी ये कुछ लोगों के लिए थोड़ा सा depressing रहेगा But I hope इसमें से भी कुछ अच्छा ही होने वाला होगा इसलिए YouTube ने ये decision लिया है तो अगर नेक्स टाइम पे अगर आपका ये वीडियो अगर आपको इस चीज का कोई भी notification आए तो समझ लिजे YouTube थोड़ा चेंज हो गया है फिर से कोई अलगारिदम चेंज हो गई है और थोड़ा सा उन्होंने उसमें चेंज लाए है Because change is a must So, इसको accept कीजी and move on So, thank you friends Maybe आपको अगर लगता है कि ये चीज आपके लिए एक थोड़ा helpful रही होगी Because nothing matters, actually कुछ problem नहीं है So, अगर आपको लगता है कि it's okay or it is not So, please mention in the comments आप बताईए And please do subscribe to our channel जैसे मैंने आपको बोला है मेरे चानल की हिसाब से कि आपको यहाँ पर हर एक चीज के बारे में पता चलेगा आपको यहाँ पर ऐसा specification कुछ नहीं है The channel is for everyone It is for students हो या फिर normal business man हो या फिर women's हो बच्चे हो, बुड़े हो Students जो बच्चे पढ़ रहे हैं छोटे बच्चे वो हो So this is for everyone और में आज का वीडियो YouTuber हो So हर एक के लिए ये वीडियो ये channel is very much important So do not miss any videos Do subscribe to our channel For getting notifications in the future And do press on the bell icon To get the notification for the next video So I hope you have got some idea from this Thank you everyone Thank you very much And stay tuned for the next video Thank you